तो आप सभी का JAY GANGA EDUCATIONAL ACADEMY में मैं स्वागत करता हूं। आज हम देखेंगे 2021 में हुए महिला पर्यवेक्षक में आए हुए प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे, जिसमें हम सामान्य अध्ययन, हिंदी और साथ ही साथ mahila bal vikash से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे, जो खुली भर्ती हुआ था 2021 में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो आइए बिना देरी की वीडियो शुरू करते हैं। तो आया हुआ पहला क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी इंसेक्ट वेक्टर के द्वारा संचारित होता है। तो इंसेक्ट वेक्टर के द्वारा संचारित होने वाला रोग होता है कौन सा? मलेरिया। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी। आपका अगला प्रश्न था निम्नलिखित में से किसके किसमें प्रोटीन एनर्जी कुपोषण सामान्यतः दिखाई देता है एवं अधिकतम घातक परिणाम होते हैं? तो ये होता है शिशु अवस्था और बचपन में। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, इस राज्य के जिलों को नवंबर 2020 तक संचालित आंगनबाड़ी केंद्र की संख्याओं से सुमेलित कीजिए। तो ये प्रश्न था आपका। तो संचालित आंगनबाड़ी की संख्या जिलावार देखना शुरू करते हैं। तो बलरामपुर, बलरामपुर में कितना है ये देखते हैं। तो बलरामपुर में था आपका कितना था, तो 2005 आंगनबाड़ी केंद्र क्या था उस टाइम में संचालित था। दूसरा देखिएगा जसपुर में, तो जसपुर में संचालित था कितना, 2931 था। और देखिएगा कोरबा में कितना था, तो कोरबा में था आपका 2280। और राजनांदगांव में कितना था, तो राजनांदगांव में था 2694 और रायगढ़ में था आपका 2894। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर हो जाता है डी। ठीक है, और ये कब की स्थिति में था, तो नवंबर 2020 की स्थिति में। तो ये भी ध्यान, आपको ध्यान में रखना है, अभी स्थिति बदला हुआ है ना, तो उसके लिए नया डाटा देखना पड़ेगा आपको। अगला प्रश्न है, घरेलू हिंसा से स्त्री संरक्षण अधिनियम 2005 के अंतर्गत शारीरिक दुर्व्यवहार से अभिप्रेत है, तो कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, चेक करते हैं, शारीरिक पीड़ा और हानि, ये भी है आपका। जीवन या शारीरिक अंग को खतरा, स्वास्थ्य को खतरा, प्रहार, आपराधिक भय और आपराधिक बल, तो ये सभी आ जाएगा शारीरिक दुर्व्यवहार के अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी।
अगला प्रश्न आया हुआ था, वर्ष त्यौहार के अनुसार नीचे दी गई तालिका में वर्ष और कुपोषण के प्रतिशत का सही मिलान करें। तो ये जो वर्ष के अनुसार जो इस प्रतिशत का सही मिलान करने के लिए जो क्वेश्चन था, इसको व्यापम के द्वारा क्या कर दिया गया था, विलोपित कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष है ना, कितने वर्ष, तो पांच वर्ष तक के कुपोषण से ग्रसित बच्चों उम्र के अनुसार वजन का प्रतिशत राज्य में एवं भारत में निम्नानुसार है। तो किस प्रकार से है, तो राज्य में है आपका सैंतीस दशमलव सात प्रतिशत और भारत में है पैंतीस दशमलव सात प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, शाला पूर्व शिक्षा के संबंध में तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ग्रुप सही नहीं है, कौन सा ग्रुप सही नहीं है। तो इस प्रश्न को भी व्यापम के द्वारा क्या कर दिया गया था, विलोपित कर दिया गया था। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, नोनी सुरक्षा योजना के संबंध में निम्न में से क्या सही है। तो क्या सही है ये देखते हैं। ये भी प्रश्न क्या कर दिया गया था, व्यापम के द्वारा विलोपित किया गया था। तो अधिकांश क्वेश्चन व्यापम के द्वारा विलोपित कर दिया गया था उस टाइम में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न देखिएगा, समेकित बाल विकास परियोजना दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर से शुरू हुई। तो क्या क्या शुरू हुआ था, ये तो ठीक है, है ना, मतलब कौन सा सही है ये पूछा जा रहा है, तो ये सही था क्योंकि बाल विकास परियोजना दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को शुरू हुआ था, ये सही है आपका। संदर्भित सेवाएं शारीरिक रूप से विकलांग बच्चों, जोखिम वाले बच्चों और बीमार बच्चों को दी जाती है, तो ये भी सही है। शाला पूर्व शिक्षा तीन से छः वर्ष के बीच के बच्चों को दी जाती है, जो आंगनबाड़ी के टाइम का होता है, है ना, तो ये सब सही है, तीनों तो सही लग रहा है अभी। चौथा भी एक बार चेक करके देखते हैं। अच्छा, शाला पूर्व शिक्षा तीन वर्ष से छः वर्ष के बीच के बच्चों को दी जाती है, ये निश्चित नहीं होता कि उतना को दिया जाता है, नहीं, ये भी सही है आपका, है ना, तीसरा भी सही है। और आपका चौथा देख लेते हैं, पूरक पोषण योजना नवजात शिशुओं के लिए निर्भर है, ये भी आपका सही है, है ना। तो एक ऑप्शन आपको देख लेते हैं एक बार कि संदर्भित सेवाएं, संदर्भित सेवाएं शारीरिक रूप से विकलांग बच्चों, जोखिम वाले बच्चों और बीमार बच्चों को दी जाती है, नहीं, ये जरूरी नहीं होता, बाकी बच्चों को भी दिया जा सकता है। तो ये आपका दूसरा वाला ऑप्शन तो गलत है, तो दूसरा किस में नहीं दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी में, मतलब तीसरा, चौथा और पहला, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, 2 अक्टूबर 1975 को निम्नलिखित विकास खंडों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में समेकित बाल विकास योजना को प्रारंभ किया गया था। तो ये प्रारंभ किया गया था, कब प्रारंभ किया गया था, तो कितने विकास खंडों में और कितने आंगनबाड़ी केंद्र खोला गया था? तो 33 विकास खंड था उस टाइम में, है ना, और 4891 आंगनबाड़ी केंद्र। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत की जनगणना 2011 के लिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये सब कथन जितना भी दिया था इसको भी व्यापम क्या कर दिया था, विलोपित कर दिया गया था। तो अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व नहीं है? तो पोषक तत्व विटामिन भी पोषक तत्व है, खनिज पदार्थ भी पोषक तत्व है, वसा भी पोषक तत्व है, लेकिन रेशा पोषक तत्व नहीं है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी मुख्यमंत्री कन्यादान विवाह योजना के उद्देश्य है? तो क्या क्या इसका उद्देश्य हो सकता है, तो ये देखेंगे। आपका पहला ऑप्शन हो जाएगा कन्याओं के विवाह में आने वाली आर्थिक कठिनाइयों का निवारण करना, तो ये उद्देश्य होता है, पहला सही है आपका। दूसरा देखते हैं, विवाह के अवसर पर फिजूल खर्च रोकना, ये भी उद्देश्य है इसका। सामूहिक विवाह के माध्यम से मनोबल एवं आत्मसम्मान में वृद्धि करना, तो ऑप्शन नंबर आपका ये जो तीसरा है ये भी सही है। तो आपका ऑप्शन पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों आपका क्या है, ये तीनों ऑप्शन आपका सही है। आया हुआ अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से बैक्टीरिया जनित रोग कौन से हैं? तो बैक्टीरिया जनित रोग कौन कौन सा है? तो डिप्थीरिया और टिटनेस, ये दोनों बैक्टीरिया जनित है, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका पहला। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय स्तर पर पोषण अभियान का लक्ष्य क्या था? तो इसका लक्ष्य क्या क्या था, तो इसमें का देखते हैं। तो इसमें का प्रमुख लक्ष्य था बच्चों में कुपोषण को प्रति वर्ष दो प्रतिशत तक तथा बालिकाओं एवं महिलाओं में एनीमिया को प्रति वर्ष तीन प्रतिशत तक कम करना, ये लक्ष्य रखा गया था। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी। अगला प्रश्न देखिएगा, किसी बच्चे के स्वास्थ्य स्तर को किन परिस्थितियों में गंभीर रूप से जोखिम भरा माना जाता है? तो ये माना जाता है तो यदि जन्म के समय शिशु का वजन दो किलो से कम हो तो भी जोखिम माना जाता है। शिशु का वजन लगातार तीन माह से बढ़ नहीं रहा है।
तो भी माना जाता है जोखिम भरा है। शिशु के वजन में लगातार दो महीने से कमी हो रही है तो इसको भी क्या माना जाता है, जोखिम भरा माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन था, राज्य सरकार बालक अधिकारों के अपराधों का त्वरित विचारण करने के प्रयोजन के लिए राज्य में कम से कम एक न्यायालय को या प्रत्येक जिले में किसी सेशन न्यायालय की बालक न्यायालय के रूप में निर्दिष्ट कर सकती है। तो इसका सही आंसर था उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति की सहमति से ऐसा किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर हो, हो गया था आपका ए। अगला प्रश्न देखिएगा, यदि किसी व्यक्ति या कोई व्यक्ति दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 के प्रारंभ के पश्चात दहेज देगा या लेगा तो वह कारावास से दंडनीय होगा, जिसकी अवधि कितना वर्ष होगा, जिसकी अवधि होगा कितने वर्ष का, कम से कम नहीं होगा बोला है ना, अच्छा वर्ष से कम नहीं होगी। तो इसका सही ऑप्शन था ऑप्शन नंबर बी पाँच वर्ष। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार द्वारा पूरक पोषण आहार के लिए निर्धारित वित्तीय मापदंड पोषक तत्व एवं ऊर्जा छः माह से छः वर्ष तक के गंभीर कुपोषित बच्चों के लिए सही है? तो कौन सा सही था? तो वृत्ति प्रधान ये था कि कितना होना चाहिए कि 20 से 25 ग्राम प्रोटीन, 800 कैलोरी ऊर्जा इतना प्राप्त हो, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही था। अगला प्रश्न था, रेडी टू ईट फूड में कौन से घटक नहीं होते हैं? तो इसमें से सब घटक था, है ना, इस कारण से इसको क्या कर दिया गया था, विलोपित कर दिया गया था। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, ओमिक्रॉन सबसे पहले किस देश में पाए जाने की जानकारी विश्व स्वास्थ्य संगठन को मिली थी? उस टाइम का करंट अफेयर्स था ये। तो ये प्राप्त हुआ कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न हो जाएगा आपका, भारत के लिए बहुआयामी निर्धनता का प्रतिवेदन वर्ष 2021 में किसके, किसने जारी किया? तो ये जारी करने का काम किया था नीति आयोग ने। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी, नीति आयोग।
अगला प्रश्न, वर्तमान में भारत की सकल घरेलू उत्पाद में किस क्षेत्र का योगदान अधिकतम था? तो उस टाइम अधिकतम था तृतीय क्षेत्र का था। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। अगला प्रश्न, टेथिस सागर के स्थान पर बना है, तो इसके स्थान पर क्या बना हुआ है? तो हिमालय पर्वत बना है। ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारनद मुख मतलब एस्चुरी का निर्माण करती है? तो एस्चुरी का निर्माण करने वाला एक नदी था, कौन सा नदी? नर्मदा नदी। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। अगला प्रश्न आया हुआ था, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा तीरथगढ़ जलप्रपात के निकट है? तो तीरथगढ़ जलप्रपात के निकट एक गुफा था, कौन सा गुफा? तो कुटुंबसर गुफा, ऑप्शन नंबर सी। आपका अगला प्रश्न था कि एक अभिकथन दिया हुआ था ए, तो कृत्रिम उपग्रह का प्रक्षेपण हमेशा पृथ्वी के पूर्वी दिशा से किया जाता है। इसका कारण दिया हुआ था पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णित होने के कारण उपग्रह पलायन वेग प्राप्त कर लेता है। और इस क्वेश्चन को किसी कारणवश क्या कर दिया गया था? विलोपित कर दिया गया था व्यापम के द्वारा। तो अगला प्रश्न था, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला दिया था प्रकाश संश्लेषण, दूसरा था श्वसन, तीसरा है कार्बनिक पदार्थ का क्षय और तीसरा दिया, दिया हुआ था ज्वालामुखी का विस्फोट। और इसमें बोला गया था कि उपयुक्त में से कौन कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड का योग नहीं करता है। तो इसका सही आंसर लिया गया था किसको? प्रकाश संश्लेषण को। ठीक है, अर्थात ऑप्शन नंबर आपका बी, केवल ए एक है ना। अगला प्रश्न था, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करके निम्न कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहीं से सुमेलित कर लेते हैं। ब्यूटाडाइन ये था आपका रबर उद्योग से संबंधित। बीटीएक्स मिश्रण किससे संबंधित था? तो आपका ये पेट्रोलियम, मतलब पहला नंबर ये हो गया, दूसरा नंबर हो गया आपका कौन सा, ये पांचवा हो गया। फास्फोरस, फास्फोरस ये था आपका माचिस उद्योग से संबंधित, तो ये हो गया आपका तीसरा का। एनिलीन ये था आपका कौन सा नंबर का, तो ये रंजक उद्योग से संबंधित था, तो ये हो जाएगा आपका चौथा। और कॉपर ऑक्साइड था आपका कांच उद्योग से संबंधित। ठीक है, तो ऑप्शन आपका कैसा बन गया? पहला, पांचवा, चौथा, तीसरा और दूसरा। तो ऑप्शन एक बार देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जहां पर पहला, पांचवा, चौथा, तीसरा और दूसरा दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, क्रायोजेनिक तकनीक का अनुप्रयोग किसमें होता है? तो ये किया जाता है अंतरिक्ष यात्रा, शल्यक्रिया, चुंबकीय उत्तोलन। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ए। आपका अगला प्रश्न, धन विधेयक में क्या सम्मिलित होता है? तो धन विधेयक में सम्मिलित किया जाता है करों का अधिरोपण को, करों का उत्सादन को, करों का परिहार और करों का नियमन। तो ये चारों को शामिल किया जाता है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। अगला प्रश्न आया हुआ था, सही क्या है? तो लोकसभा को संचित निधि पर भारित व्यय पर मत देने का अधिकार नहीं है, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा देखते हैं, लोकसभा को संचित निधि पर भारित व्यय पर बहस करने का अधिकार है, तो इसमें भी आपका अधिकार है। तो पहला और दूसरा दोनों सही लग रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा कौन सा ऑप्शन? Option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त लोक सेवा आयोग की नियुक्ति की प्रक्रिया का विषय में सही क्या है? तो क्या-क्या सही है ये देखते हैं। पहला दिया हुआ है, पहला दिया हुआ है राज्य विधानमंडलों के द्वारा एक संकल्प पारित होना चाहिए, तो ऐसा होना चाहिए, सही है ये। संसद विधि द्वारा संयुक्त लोक सेवा आयोग की नियुक्ति का उपबंध करेगी, ये भी सही है। तीसरा है, इसके अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, तो ये भी, तो ये तीनों सही हैं। तो ऑप्शन में देखते हैं तीनों सही कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर ए पहला, दूसरा और तीसरा सही है। अगला प्रश्न, इस राज्य के प्रथम एथेनॉल पॉइंट की स्थापना, कौन सा एथेनॉल पॉइंट की स्थापना निम्न में से किस स्थान पर की जाएगी? तो ये प्रस्तावित था उस टाइम में कवर्धा में, ऑप्शन नंबर था सी। अगला प्रश्न था, ओलाफ स्कोल्ज ने निम्न में से किस देश के चांसलर का पदभार संभाला था उस टाइम में? तो उस टाइम में संभाला था जर्मनी का, ऑप्शन नंबर बी था।
अगला प्रश्न आया था, इस राज्य को प्राप्त 2021 के राष्ट्रीय पुरस्कारों की संख्या को उसके योजना अथवा अभियानों से सुमेलित कीजिए। करंट अफेयर्स था उस टाइम का। तो ग्राम स्वराज अभियान ये था आपका 9, पहला का हो गया। राष्ट्रीय पंचायत अवार्ड मिला था 12, तो ये दूसरा हो गया। दिव्यांगजनों के कल्याण हेतु, तो ये था आपका ये पहला अर्थात 3। और पोषण अभियान में कार्य, इसके लिए अवार्ड था कितना, 5। तो इस प्रकार से क्रम में देख लेते हैं कौन से क्रम में है। तो 3, 4, 1 और 2, तो ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका कौन सा, बी। अगला प्रश्न देखिएगा, इस राज्य में हाथियों के लिए विशेष रूप से बनाए गए अभ्यारण्य का नाम है। तो हाथियों के लिए बनाए गए अभ्यारण्य कौन सा था, तो लेमरू, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न था, शिवाजी के काल की घटनाओं को उसके वर्ष से क्या करना है, सुमेलित करना है। ये प्रश्न विलोपित कर दिया गया था व्यापम के द्वारा। तो अगला प्रश्न देखते हैं, ब्रिटिश नीति के विरुद्ध जनजाति विद्रोह के नेता सिद्धू एवं कान्हू किस समुदाय के थे? तो ये थे संथाल समुदाय के, ऑप्शन नंबर ए। आपका अगला प्रश्न हो जाएगा, संविधान के अनुच्छेद 20 के अनुसार अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण में क्या शामिल है? तो इसमें शामिल किया गया था, पहला था कार्योत्तर विधि से संरक्षण, इसको शामिल किया गया था। दूसरा था दोहरे दंड से संरक्षण, इसको भी शामिल किया गया था। तीसरा था आत्म अभिशंसन से संरक्षण। तो पहला, दूसरा और तीसरा सही है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी, पहला, दूसरा और तीसरा। अगला प्रश्न आया हुआ था हिंदी से संबंधित, दुर्गेश में कौन सी संधि है? दुर्गेश में संधि दिख रहा है, कौन सा संधि? गुण स्वर संधि, एक ही मात्रा दिख रहा है, गुण स्वर संधि, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। आपका अगला प्रश्न है, इनमें से तत्सम शब्द नहीं है। तो तत्सम शब्द नहीं है, तत्सम शब्द है कौन कौन सा? तो कर्पूर, दुग्ध और अंटालिका, ठीक है, अंटालिका दिया है, है ना। तो ये सब क्या है? तत्सम शब्द है, लेकिन अंगूठी तत्सम शब्द नहीं है, बल्कि क्या है? तद्भव शब्द है।
अगला प्रश्न देखिएगा, वाक्य का आवश्यक तत्व नहीं है। तो आवश्यक तत्व नहीं है, ये प्रश्न को क्या कर दिया गया था? विलोपित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, शुद्ध वाक्य की पहचान कीजिए। तो ये शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो आशीर्वाद। ये आशीर्वाद, ये लेकिन मात्रा की वजह से गलत हो गया, ये भी मात्रा की वजह से, ये तो स लिखा हुआ है ना, ये आशीर्वाद, ऑप्शन नंबर सी ये सही है। अगला प्रश्न था, ऊ और ऊ का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका उच्चारण स्थान है कौन सा? ओष्ठ्य, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, नवरात में कौन सा समास है? तो नवरात में समास हो जाएगा द्विगु समास, नौ है ना, संख्यावाचक बता रहा है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी, द्विगु समास। अगला प्रश्न, शुद्ध शब्द की पहचान कीजिए। तो शुद्ध शब्द कौन सा है इसमें का? तो शुद्ध शब्द है अभिषेक, ये वाला अभिषेक सही है ना, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न था, शुद्ध वाक्य की पहचान कीजिए। तो इसमें का शुद्ध वाक्य था, उसने उसके गले में फूलों की माला डाली, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द देशज नहीं है? देशज नहीं है, तो देशज कौन कौन सा? फाटक, चकचक, खर्राटा, ये सब देशज है, लेकिन कनस्तर देशज नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। आपका अगला प्रश्न, अतिथि का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो पर्यायवाची शब्द अतिथि का होता है कौन सा? अभ्यागत, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न आया हुआ था, छत्तीसगढ़ी का प्रारंभ लिखित रूप में कब से माना जाता है? तो इसको भी विलोपित कर दिया गया था। अगला हो जाएगा आपका, हिंदी शब्द संयोजक का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद होता है। तो संयोजक का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद होता है जोरैया, ऑप्शन नंबर बी, जोड़ने वाला। अगला प्रश्न आया हुआ था, पश्चिमी छत्तीसगढ़ी किससे प्रभावित है? तो ये प्रभावित है किससे? तो बुंदेली और मराठी से प्रभावित है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न था, छत्तीसगढ़ी शब्द खास का हिंदी में अनुवाद किसने किया है ना? या एक बार और क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। छत्तीसगढ़ी शब्द खास का हिंदी अनुवाद है, तो खास है ना, तो विशिष्ट, option number B, sorry C है, है ना। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ी भाषा की लोक कथा फुलबासन में किसकी कथा है? फुलबासन में कथा किसका है? तो सीता और लक्ष्मण का कथन है, ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये खुली भर्ती से संबंधित प्रश्न था। आगे आपको परिसीमित भर्ती से संबंधित वीडियो उपलब्ध कराई जाएगी। तो इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स जरूर करें ताकि हम लोगों को सपोर्ट मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोगों का सहृदय धन्यवाद।